हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 12th का फिजिक्स के कुछ important question लेकर आई हूँ, जिससे आप पूरे के पूरे अपने एग्जाम में 100% में 19% आप ला सकते हैं, 99%। तो प्लीज़ अगर आपको पाना है इतना नंबर तो प्लीज़ बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। मैं आपको पूरे आपके चार जो इकाई है फिजिक्स में, चार इकाई से मैं आपके लिए चारों सब्जेक्ट से, चारों टॉपिक से बेस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि कह ले मोस्ट इम्पोर्टेंट, मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि आपको 95% लाना आपका तय है, तो आप एग्जाम में अपने उतने नंबर ले आएँगे। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ये आपके सारे तीन क्वेश्चन हैं जो कि स्थिर वैद्युतीय से है। इकाई फर्स्ट है स्थिर वैद्युतिकी, ठीक। तो स्थिर विद्युतीय की परिभाषा क्या होता है, इसको आप लर्न कर लीजिएगा। सेकेंड आता है, ये सब के सब वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसे आप कहीं जाने मत दीजिएगा, पक्का इसे याद करके जाइएगा। सारे के सारे question very very most important है। सो प्लीज पूरे का पूरा आप वीडियो देखिएगा और अपने इम्पोर्टेंट नोट्स को स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आप स्थिर वैद्युतिकी में आते हैं गॉस का प्रमेय, ठीक है, किसका, गॉस का प्रमेय आता है। और सेकेंड है समांतर प्लेट संधारित धारिता का सूत्र, ठीक, क्या समांतर प्लेट संधारित धारिता का सूत्र लिखने को आता है। सो आप बुक से देख लीजिएगा, अगर आपको प्रॉब्लम हो तो कमेंट में कर दीजिएगा, मैं आपके लिए वीडियो बना दूँगी। समांतर प्लेट संधारित धारिता का सूत्र। नेक्स्ट है अफवाह वेग, ओके, नेक्स्ट क्या है, अफवाह वेग। ये रहे आपके इकाई फर्स्ट से स्थिर वैद्युतिकी का दो क्वेश्चन बनता है, गॉस का प्रमेय और समांतर प्लेट धारिता का सूत्र, ठीक है। नेक्स्ट इकाई आता है हमारा धारा वैद्युतिकी से, ये तीनों है दिया है। धारा वैद्युतिकी इकाई दो है आपका फिजिक्स का। पहला है अफवाह वेग, ठीक है, अफवाह वेग की परिभाषा, वर्णन, टिप्पणियां जो भी आए आप इसे राइट कर लीजिएगा। सेकेंड है किरचॉफ का नियम, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है किरचॉफ के नियम, इसे आप जरूर लर्न कर लीजिएगा।
व्हीटस्टोन सेतु, व्हीटस्टोन और सेतु मीटर सेतु। नेक्स्ट क्या है? व्हीटस्टोन सेतु, सेतु मीटर सेतु। ये very very most important question है, इसे भी आप देख लीजिएगा। व्हीटस्टोन और मीट, सेतु मीटर सेतु, ठीक है। इकाई सेकेंड में सबसे लास्ट आता है श्रेणी का पार्श्वक्रम तथा श्रेणी क्रम का संयोजन। क्या है क्वेश्चन? श्रेणी का पार्श्वक्रम तथा श्रेणी क्रम संयोजन, जो कि हमारा धारा वैद्युतिक से आता है, ठीक है। ये तीनों वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे लर्न कर लीजिएगा। मैं आपको हंड्रेड परसेंट की गारंटी देती हूँ कि ये आपके एग्जाम में आने वाला है। अगर नहीं आएगा तो मुझे कमेंट में करिएगा कि हाँ आपने गलत बताया, नहीं आया, बट ये सारे के सारे most important, very very most important है। कहीं छोड़ के जाइएगा मत, जरूर पक्का याद कर लीजिएगा। अगर आपका टारगेट होगा 95 परसेंटेज, 99 परसेंटेज लाने के लिए, तो मैं बता रही हूँ। इकाई थर्ड आता है आपका, क्या इकाई थर्ड आपका आता है वैद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबक, ठीक है। क्या वैद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबक आपके फिजिक्स का इकाई थर्ड है, वैद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबक। तो पहला इसमें क्वेश्चन आता है आपका, जो कि सारे के सारे वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो ये बायो सेवर्ट का नियम, ये अक्सर हमेशा एग्जाम में पूछता रहता है कि बायो सेवर्ट का नियम क्या होता है, राइट करिए। एम्पियर नियम, ठीक है। सेकेंड क्या है? एम्पियर नियम। और सबसे लास्ट जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछा करते हैं। ओस्टट का प्रयोग, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं सारे के सारे आपको जितने भी आपकी इकाई है सब के सब मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। मोस्ट इम्पोर्टेंट केवल क्वेश्चन, बाकी और कुछ नहीं लेकर आई हूँ, इसलिए प्लीज आप पूरे के पूरे सॉल्व करिएगा अगर आप पूरे के पूरे एग्जाम में नंबर लाना चाहते हैं तो। ओस्टर्ट का नियम का प्रयोग भी नियम पूरा पढ़ पढ़ लीजिएगा। सो ये रहा आपका इकाई तीन से इतने क्वेश्चन रहे, ओके। चलिए अब बात करते हैं इकाई चार की। class 12th physics में आपका इकाई चार आता है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धारा। ये तो आपको पता ही होगा कि इकाई चार क्या है आपका, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा वैद्युत प्रत्यावर्ती धारा है, जिसमें ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं।
पूरे के पूरे आप लर्न करके जाइएगा। मैं आपको पूरा गारंटी देती हूँ हंड्रेड परसेंट कि आपके पूरे के पूरे यही नंबर आने वाले हैं। बाकी कुछ आपका कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं देगा। सो फर्स्ट है फैराडे का नियम, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर जगह ये आता है, हर एग्जाम में पूछता है। फैराडे का नियम क्या होता है। लेंज का नियम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक। लेंज का नियम भी याद कर लीजिएगा। स्व प्रेरण तथा अन्योन्य प्रेरण, आप कोई भी पेपर उठा के देख लीजिए, ये सारे के सारे क्वेश्चन हर साल पूछते हैं। मैं गारंटी लेती हूँ कि आपको मैं 99% परसेंटेज ले आऊंगी अगर आप मेरे बताए गए सारे के सारे क्वेश्चन को नियमानुसार अगर आप हल करके जाएंगे, पढ़ के जाएंगे, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है, केवल दो तीन महीने के अंदर आपका एग्जाम आने वाला है। तो प्लीज़ मजाक मत करिएगा अपने पढ़ाई से और पूरे के पूरे नंबर लाइएगा। और मैं जितने नियम बता रही हूँ सारे के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, देखिएगा आपका टारगेट ना 99 परसेंटेज सक्सेस हुआ तो आप कहिएगा मुझे। तो सबसे लास्ट और सबसे चित्र बनाने के लिए आता है जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, physics chemistry bio math, math को छोड़ के फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में सब में आपको सचित्र वर्णन करने को आता है, जिसमें है एसी जनित्र व ट्रांसफार्मर का चित्र बनाना रहता है। क्या एसी जनित्र व ट्रांसफार्मर का चित्र बना के कभी-कभी या फिर टिप्पणी लिखने को भी दे देता है, ठीक है, या तो फिर इसका परिभाषा लिखने को देता है। बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं एक क्वेश्चन में, तो एसी जनित और ट्रांसफार्मर का चित्र बना के सचित्र वर्णन आप कर देंगे तो आपको पूरा कंफर्म है कि अच्छे से अच्छे नंबर मिलेगा। तो प्लीज आप पढ़ाई से मजाक बिल्कुल मत करिएगा, दो तीन महीने का टाइम है। सो मैंने जितने भी क्वेश्चन आपको बता रखे हैं सारे के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा और मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि आपके एग्जाम में यही आने वाला है। सो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो चाहिए तो मेरे जो भी आपको किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, तो मैं आपको जो भी वीडियो चाहिए मैं आपको शेयर कर दूंगी, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।